डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे कि पादप के अंदर पानी का जो अवशोषण होता है वो किस प्रकार से होता है उसके बारे में, जिसे रसारोहण कहते हैं, एसेंट ऑफ सैप, जिसके लिए कई थियरीज दी गई। जैसे कि आपको पता है कि पादप जो मिट्टी से जो मूल रोम है उससे पानी को अब्जॉर्ब करता है। मूल रोम के द्वारा जो अवशोषित किया गया जो पानी है वह स्टील के थ्रू स्टेम, ब्रांचेज, लीव्स तक पहुंचता है, वहाँ से फिर वायुमंडल में छोड़ दिया जाता है। तो इस प्रकार से पानी है उसका संचालन या उसका मूवमेंट होता है। हम यहाँ बात करेंगे कि जो पानी का जो संचालन है वह किस प्रकार से होता है, जिसमें दो टाइप हैं, एक रेडियल मूवमेंट भी है, एक अपवर्ड मूवमेंट ऑफ वाटर है। रूट हेयर्स के द्वारा जो पानी को अब्जॉर्ब किया जाता है वह कोर्टिकल रीजन से होता हुआ स्टीलर रीजन तक आता है। तो इस प्रकार से ये अरीय रूप से संचलन होता है, इसे रेडियल मूवमेंट कहते हैं। और स्टील में पहुंचने के बाद में या रंभ में पहुंचने के बाद में स्टेम ब्रांचेज से होता हुआ लीव्स तक पहुंचता है, उसे जल का ऊर्ध्व संचलन या अपवर्ड मूवमेंट ऑफ वाटर कहते हैं। तो इस प्रकार से जो ऊर्ध्व संचलन होता है इसे असेंट ऑफ सेप या रसारोहण भी कहते हैं। इसके अलावा अन्य थियरीज देखी जाए तो इस प्रकार से जो पानी है उसका अपवर्ड मूवमेंट होता है, जो कि एक ग्रेविटेशनल जो फोर्स होता है, गुरुत्व जो बल होता है, उसके विरुद्ध जल का ऊर्ध्व संचलन होता है, इसे रसारोहण कहते हैं। सामान्यतः प्लांट्स जो पानी का अधिकांश भाग है उसको वाष्पोत्सर्जन के द्वारा वे कर देता है। जो पानी का जो अपवर्ड कंडक्शन होता है, पादप की काफ़ी लंबाई होती है, सौ मीटर से भी अधिक होती है। तो अपवर्ड कंडक्शन के लिए वैज्ञानिकों ने काफ़ी मत दिए, काफ़ी वाद प्रतिवाद दिए। तो इनको सामूहिक रूप से दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक तो वाइटल फोर्स थ्योरीज, एक फिजिकल फोर्स थ्योरीज।
आज हम वाइटल थियरीज के बारे में इसमें डिस्कस करेंगे। कई वैज्ञानिकों का मानना था कि जो पौधों में जो जल आरोहण होता है, वो वाइटल एक्टिविटीज़ के कारण होता है। अर्थात उन्होंने कई इस प्रकार के तथ्य दिए कि जो जाइलम के अंदर जो जीवित कोशिकाएँ होती हैं, जिसमें जाइलम पेरेन्काइमा है, जाइलम रेज कोशिकाएँ हैं, उनका महत्वपूर्ण रोल होता है। उस कारण से जो पानी है वो अपवर्ड कंडक्ट होता है, संवहन होता है। तो इस वाइटल जो फोर्स थ्योरी है, उसके अंदर जो जीवित कोशिकाओं का मुख्य रोल होता है या उन्हीं का नियंत्रण होता है, फलस्वरूप जो पानी है वो ऊपर की तरफ उसमें कंडक्ट होता है, संवहन होता है। इसके लिए अलग अलग वैज्ञानिकों ने अपने अपने मत दिए, जिसमें से एक ये वेस्ट मेयर हैं। वेस्ट मेयर ने के अनुसार जो पानी का जो ऊर्ध्व संचलन है, वो जो जाइलम के अंदर जो पाए जाने वाली पेरेन्काइमा कोशिकाएँ हैं, उनके द्वारा होता है। उन्हीं के थ्रू उसके अंदर जो जाइलम वेसल्स, वो जो जाइलम ट्रेकिड्स होती हैं, वो एक वाटर डैम के रूप में यूज आती हैं। तो इस प्रकार से वेस्ट मेयर ने ये थ्योरीज दी कि जल को जो कैपिलरीज के द्वारा इसमें रोका जा सकता है। तो इस प्रकार से उन्होंने बताया कि इसका महत्वपूर्ण जो रोल होता है वो जाइलम पेरेन्काइमा के द्वारा होता है। इसी प्रकार से एक रिले पंप थ्योरीज दी गई। रिले पंप जो थ्योरीज हैं वो गोडलेवस्की के द्वारा बताया गया। गोडलेवस्की ने बताया कि एक स्टेयर की तरह काम करता है उसमें। स्टेयर यानी सीढ़ीवत, सीढ़ीवत रूप से जो पानी है वह ऊपर चढ़ता है। इसमें दो महत्वपूर्ण रोल होता है, दो जिसमें जाइलम वाहि वाहिकाएँ और दूसरा होता है इसके अंदर जो पेरेन्काइमा सेल है, पेरेन्काइमेट सेल्स है उनका। इन दोनों कोशिकाओं का महत्वपूर्ण रोल होता है, जो सीढ़ीवत रूप से दोनों में एक दूसरे में ओस्मोटिक प्रेशर के कारण से प्रवेश करते हैं और पानी है वो ऊपर की तरफ कंडक्ट होता है।
जैसे कि इस डायग्राम में हम देख पा रहे हैं कि जो पेरेन्काइमेट सेल्स और वेसल्स दोनों के अंदर परासरणी दाब में पीरियोडिक चेंज होते हैं। जो जाइलम पेरेन्काइमेट्स कोशिकाएँ हैं, वह ऑस्मोटिक प्रेशर के कारण से पानी को वेसल्स से अब्जॉर्ब करता है। फिर पेरेन्काइमेट सेल्स के अंदर जो पानी है वह ऊपर की तरफ बढ़ता है। ऊपर की तरफ जाने के बाद में इसमें फिर जो ट्रैकिड जो वेसल्स है उसका जो ऑस्मोटिक जो प्रेशर है, उस ऑस्मोटिक जो प्रेशर कमी आ जाती है। कमी आने के बाद में जो पानी है वह वेसल्स में प्रवेश करता है। वेसल्स में प्रवेश करने के बाद में फिर जो पेरेन्काइमेट सेल्स है उसके अंदर ऑस्मोटिक प्रेशर में बदलाव आने के कारण से या भिन्न होने के कारण से पेरेन्काइमेट सेल्स में पानी प्रवेश करता है। फिर पेरेन्काइमेट्स में ऊपर बढ़ता है, फिर उसके बाद में फिर वेसल्स के अंदर प्रवेश करता है। तो इस प्रकार से ये सीढ़ी रूप या सीढ़ीवत रूप में ये ऊपर चढ़ता है। इसका जो प्रतिपादन है वह गोडलेवस्की ने किया। हालाँकि आधुनिक रूप से इस मत की पुष्टि नहीं हो पाती है। कुछ वैज्ञानिकों ने इसके बारे में काफ़ी ड्रॉबैक वगैरह इसमें दिए। उसके बाद में एक आती है पल्सेशन थ्योरीज, स्पंदन सिद्धांत, जो कि सर जेसी बोस ने इस सिद्धांत को दिया, जो कि काफ़ी प्रचलित भी रहा, इसके काफ़ी प्रबल समर्थक भी रहे। इसके अंदर एक एक इलेक्ट्रॉनिक नोब युक्त एक अपरेटस के बारे में बताया गया है। इस अपरेटस के अकॉर्डिंग इसके चार पार्ट होते हैं। इलेक्ट्रॉनिक प्रोब, गैल्वेनोमीटर है, इलेक्ट्रिक सर्किट है इसमें, और एक प्लांट लिया गया है। इसमें जो पल्सेशन जो थ्योरीज दी गई, इसके अकॉर्डिंग ये वो बताया गया कि इसमें जो कोर्टिकल रीजन है उसके जो अंदर वाली जो कोशिकाएँ हैं उसके अंदर पल्सेशन होता है, उसके अंदर स्पंदन होता है उसके अंदर। जैसे जैसे इसमें स्पंदन होगा, संकुचित होगा, प्रसारित होंगी कोशिकाएँ, फलस्वरूप इसमें पानी का कंडक्शन होता है इसके अंदर। तो इस कारण से इसको पल्सेशन थ्योरीज दी गई। इसको मापने के लिए कि इसमें पल्सेशन होता है या नहीं होता, इसके लिए एक विद्युत प्रोब उपकरण के बारे में बताया गया है कि इसमें जो सर्किट होता है उसके एक साइड में नीडल लगी हुई, साथ में गैल्वेनोमीटर, और दूसरा जो पार्ट है वह प्लांट्स के किसी भाग से टच किया हुआ। जब हम इसमें जो नीडल है उस नीडल को प्लांट्स के अंदर लगाते हैं तो किसी भी सतह पर लगाने के बाद में जैसे जैसे कोशिकाओं के अंदर इसको प्रवेश करवाते हैं वैसे वैसे इसमें गैल्वेनो जो मीटर है उसके अंदर दोलन स्टार्ट होता है उसके अंदर। और जैसे जैसे जो सुई है वो प्रवेश करती है इसके अंदर, वैसे वैसे इसमें गैल्वेनोमीटर में दोलन तीव्र हो जा होता है। और भीतरी जो टिश्यूज़ हैं, जैसे कॉर्टिकल का जो अंदर का जो पार्ट है, भीतरी जो सेल्स हैं, वहाँ इसमें अत्यधिक दोलन होता हुआ इसमें स्थायी हो जाता है। तो इस प्रकार से जैसे कॉर्टिकल की जो अंदर की सेल के बाहर की जो कोशिकाएँ अथवा उसके अंदर की कोशिकाएँ हैं, वहाँ पर किसी प्रकार के जो दोलन है वह उत्पन्न नहीं होते हैं या दोलन वहाँ पर नहीं होता। इससे ये प्रूव भी होता है कि जो कॉर्टिकल की जो भीतर की कोशिकाएँ हैं उनमें दोलन पाया जाता है या उसमें जो पल्सेशन है वह पाया जाता है उसके अंदर। तो इस प्रकार से ये बताया गया है कि इसमें पल्सेशन होता है, उसमें स्पंदन होता है। इसी आधार पर इसमें जो स्पंदन होता है उन्हीं के आधार पर इसमें बताया गया कि जो प्रसार और जो संकुचन जो होता है उन्हीं के आधार पर जो कोशिकाएँ के अंदर जल भर जाता है और जो संकुचित जब होता है तो जल है जो ऊपर वाली जो कोशिका है उसके अंदर इसको ढकेल दिया जाता है। तो इस प्रकार से इसके अंदर जो वाटर है उसका मूवमेंट होता है पल्सेशन के द्वारा। तो इस प्रकार से सर जे सी बोस ने ये पल्सेशन जो थ्योरीज दी गई, हालाँकि इस थ्योरीज को भी नकार दिया गया क्योंकि इस थ्योरी के अंदर जीवित कोशिकाओं का ही मुख्य रोल बताया गया इनमें, लेकिन ये जितनी भी वाइटल थ्योरीज दी गई इन सबको नकार दिया गया। इसका एक एग्जाम्पल भी बताया गया है कि स्ट्रॉसबर्गर ने एक काफ़ी पुराने पादप को लिया, जो कि लगभग 22 मीटर लंबा था, उसका ग्राउंड लेवल से उसको काटा और उसको स्टेम को पिक्रिक एसिड में से ट्रीट किया, उसको उसके अंदर डुबो दिया। डुबोने के बाद में उसमें पिक्रिक एसिड है वो ऊपर तक, शीर्ष तक उसके अंदर चला गया, जिससे जो जीवित कोशिकाएँ वह सब डेड हो गई। उसके कुछ समय बाद में उसको उस एसिड के अंदर फ्यूसिन का विलयन डाल दिया गया और देखा कि जो ये डाइज है वह टर्मिनल पार्ट तक पहुँच गई। तो इससे ये प्रूव भी हो जाता है कि जब इसको पिक्रिक एसिड से ट्रीट किया गया तो कोशिकाएँ वहीं समस्त कोशिकाएँ मर चुकी हैं। उसके बाद में भी कुछ समय बाद में भी अगर इस प्रकार से डाइज डालते हैं अपन तो वह डाइज भी कुछ समय बाद में उसके अंतस्थ टर्मिनल पार्ट वहाँ तक पहुँच जाता है। तो इससे ये प्रूव हो जाता है कि, कि ऐसी कोई बात नहीं है कि जिससे कि जो जीवित कोशिकाएँ हैं उसी के द्वारा इसमें जल का जो आरोहण आरोहण जो होता है या वही उसमें मुख्य रोल प्ले करता है। तो इस प्रकार से जीवित कोशिकाएँ या जो वाइटल थ्योरीज हैं इसकी कोई सार्थकता नहीं है।